अस्सलाम वालेकुम and welcome to wild rush. आज की इस वीडियो में मैं आपको मिलवाने वाला हूं स्ट्रेजिडाई फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले दूसरे और हमारे यूट्यूब चैनल के तीसरे आउल से। वो आउल जिसका ताल्लुक ओटस जिन्स से है, वो जिन्स जिसमें दुनिया के बड़े बड़े साइज़ के उल्लू जो है पाए जाते हैं। ये आउल अपने जिस्म और चेहरे की बनावट की वजह से बहुत ही अजीबो-गरीब नज़र आता है। इसी वजह से लोग इसको जो है चुगलखोर के नाम से बुलाते हैं। तो मैं आपको बताता चलूँ, ये आउल हमने पकड़ा नहीं है, हमने इस आउल को रेस्क्यू किया है एक ज़ख्मी हालत में। हमें नहीं पता ये आउल किस तरह से ज़ख्मी हुआ है, लेकिन ये अच्छी तरह से फ्लाई नहीं कर पा रहा। हम इसको वेटरनरी डॉक्टर के पास लेके गए, इसका ट्रीटमेंट किया। अब इसको यहाँ पे वाइल्डनेस में रिलीज़ करने के लिए आए हैं, लेकिन रिलीज़ करने से पहले इसकी इंफॉर्मेशन जो है शेयर करना वो लाजमी है। तो बने रहेगा मेरे साथ और देखते रहेगा wild Rush. तो हमारा आज का मेहमान, हमारा आज का गेस्ट है Indian Scop Owl, जिसको camouflage owl भी कहते हैं। camouflage इस वजह से कि वो दिन के वक्त खुद को छुपाने में इस कदर महारत रखता है कि आप इसको गौर से देखेंगे तभी आप जो है पहचान पाएंगे कि यहाँ पे हमारा जो स्कोप आउल बैठा है। यहाँ पे देखिए, मैंने इसको ज़मीन पे छोड़ा था, अब ये जंप लगा के यहाँ पे आ गया है। अभी भी आप इसको गौर से देखेंगे तभी लगेगा, लेकिन जो है दूर से देखने में यही लगेगा कि ये सूखी लकड़ी का ही एक हिस्सा है। तो हमारा Indian Scop Owl Pakistan, India, Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, इन कंट्रीज में पाया जाता है। ये ज़्यादा rare owl नहीं है। इस तरह के जंगलात में, जंगलों में, कब्रिस्तानों में, पुरानी इमारतों में ये रहना पसंद करते हैं। दरख्तों की दिन के वक्त जो है, ये दरख्तों की जो टहने निकले हुए होते हैं, सूखे होते हैं, घने जो दरख्त होते हैं, वहाँ पे उसके कॉर्नर्स में जो है खुद को छुपा के अपनी गर्दन जो है, आंखें बंद करके गर्दन को थोड़ा सा नीचे करके ये छुपा होता है और आराम फरमा रहा होता है। ये ज़्यादातर नॉक्टर्नल होते हैं। जैसा कि मैंने पिछले owls की वीडियो में कहा है, उनका डिटेल के साथ बताया हुआ है, इस वजह से मैं इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं दूंगा। तो अब आते हैं इसके बॉडी शेप और टेक्सचर की तरफ। सबसे पहले आप इसके दो कान देखें। एक्चुअली ये कान नहीं है, इसके पंख ही हैं, इसके बॉडी स्केल ही हैं। कान इसके यहाँ पे होते हैं छोटे सुराख की सूरत में। इन्हीं कानों की वजह से लोग इसको जो है चुगलखोर कहते हैं। आप इसका आप गोल सर देखें, मैंने पिछली वीडियोस में उनकी डिटेल दी हुई है कि गोल सर वाले जो owls होते हैं वो स्ट्रेजिडाई फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, या ट्रू जो owls होते हैं उन फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। इनका पंख मैं इसको ज़्यादा इसलिए नहीं हिलाऊंगा क्योंकि इसका पंख एक थोड़ा सा ज़ख्मी है, ताकि इसको ज़्यादा तकलीफ़ ना हो। तो मैं आपको बताऊं कि इनकी जो लंबाई होती है वो 10 जो है इंच तक होती है, और इनका जो विंग स्पैन होता है, इनके पंखों का फैलाव जो होता है वो 24 इंच तक होता है। इनका वज़न जो होता है मैक्सिमम 125 से 160 ग्राम के करीब होता है। इनके टैलन जो होते हैं ना, पंजे, वो अभी तक के जितने भी मैंने owls पकड़े हैं उनके उनके लिहाज से सबसे ज़्यादा तीखे, सबसे ज़्यादा मजबूत और जो है काफ़ी ज़ख्मी करने वाले हैं। इस आउल ने मुझे काफ़ी ज़ख्मी किया है, इस वजह से मैं इसको बार बार जो है पकड़ूंगा नहीं। तो फीमेल और मेल काफ़ी सिमिलर होते हैं, फीमेल का साइज़ जो होता है मेल की निस्बत बड़ा होता है और जो है वज़न में ज़्यादा हैवी होती है। आ, इनका मार्च से लेके मई तक ब्रीडिंग सीजन होता है। फीमेल जो है दो से तीन राउंडिश वाइट कलर के अंडे देती है, जिसमें से 28 से उनतीस दिन के बाद बच्चे निकलते हैं। आ, मेल और फीमेल दोनों मिलकर बच्चों की बड़ी ही बेहतरीन तरीके से परवरिश करते हैं। तकरीबन चार से पाँच हफ्तों के बाद जो है वो छोटे बच्चे उड़ने के लिए, अपना घोंसला छोड़ने के लिए बिल्कुल तैयार होते हैं। तो ये देखें किस तरह से खुद को आंखें बंद करके इसने camouflage कर लिया है, ताकि ताकि हमें लगे कि हमें नज़र नहीं आ रहा। ये कॉर्निवर बर्ड्स है, कॉर्निवर owls है। बाकी उल्लूओं की तरह ये बड़ी छिपकलियाँ, बड़े मेंढक, बड़ी मछलियाँ नहीं खाते। ये grasshoppers, छोटे बीटल, छोटे इंसेक्ट्स को खाना पसंद करते हैं, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर छोटी छिपकलियाँ, छोटे मेंढक और छोटे बर्ड्स को भी ये खा लेते हैं। इनकी आवाज़ कुछ कुछ म्याऊं बिल्ली से मिलती जुलती होती है, बहुत ही खूबसूरत और कुछ इस तरह से आवाज़ जो है वो निकालते हैं। तो ये आपस में कम्युनिकेट भी इसी तरह की खूबसूरत आवाज़ में करते हैं। इनके बच्चों को जुवेनाइल, चिक्स और फ्लेजिंग्स कहते हैं। कुछ लोग जो है इन owls को एज अ केज बर्ड रखते हैं, इनको कैद में रखते हैं, पिंजरे में रखते हैं, इनको हैंड टेम करते हैं। मैं आपको बताऊं कि इन बर्ड्स को, आज़ाद बर्ड्स को टेम करना थोड़ा मुश्किल होता है। अगर आप इनको रखते हैं तो फीड कराते वक्त आपको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। ये owls आज़ाद इन्वायरमेंट में आठ से दस साल तक ज़िंदा रह सकते हैं। अब आते हैं इनकी शिकारियों की तरफ। Wild foxes, wild cats, hawks, eagles और दूसरे बड़े owls जो हैं इनके शिकारी होते हैं, इनको खा जाते हैं। दिन के वक्त इस वजह से ज़्यादा छुपे रहते हैं। अगर ये निकलते हैं, किसी वजह से उड़ते हैं तो चीलें और कौवे जो हैं इनको ज़ख्मी कर देती हैं। मेरे ख्याल से अभी ये जो थोड़ा सा ज़ख्म हुआ है ये भी उन्हीं की वजह से हुआ है। तो ये थी Indian Scop Owl, camouflage owl के बारे में शॉर्ट सी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन। मुझे इसके लोकल नाम का नहीं पता, इसके कानों की वजह से इसको चुगलखोर कहते हैं। आपके एरिया में इसको किस नाम से बुलाया जाता है, अपने एरिया का नाम और इसके लोकल नाम को जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। मैं माज़रत चाहता हूँ कि बाकी बर्ड्स की तरह, बाकी रेप्टाइल्स की तरह आ, मैंने इसको हाथ में पकड़ के इससे बाइट नहीं करवाया। इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ सारी शेयर कर दी है, तो मैं इसको तंग करना जो है मैंने मुनासिब नहीं समझा कि इसको ज़्यादा पेन ना हो। तो उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आ, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और इंसेक्ट, रेप्टाइल, बर्ड्स या एनिमल के साथ। देखते रहेगा wild Rush. <laughs>